इस सारे विश्व में नाना प्रकार के वनौषधि जड़ी बूटियाँ हैं, ब्रह्मा जी ने इसकी रचना की है। आइए उन रचना में से एक वनौषधि को और आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करता हूँ, जो अत्यंत दुर्लभ है। इसकी तीन वैरायटी, तीन प्रजाति होती है। बड़ी वाली को बडी भूलन कहते हैं और दूसरी वाली को मंझ मंझली भूलन कहते हैं और तीसरी वाली को छोटी भूलन कहते हैं। यह मंझली प्रजाति की भूलन है। यह डेढ़ से दो तीन फुट तक के तीन तक के होती है, चाहे तो दो हाथ तक के लंबे भी हो जाते हैं। और इसकी एक खासियत है, ये ज़मीन में फैलती है, एकदम चिपक के फैलती है। अगर गाय, बैल या मनुष्य या कोई जानवर इसको लांघ दे तो इसकी एक खासियत होती है कि वो चौबीस घंटा के लिए या बारह घंटा के लिए उसकी मति को, पूरे याददाश्त को जड़ सहित ख़त्म कर देती है। जहाँ से आएगा उसी जगह पर जाएगा, उसी जगह पर जाता रहेगा, इस तरह से भटकाव करता है, क्योंकि यह प्रैक्टिकल की हुई है। इसलिए इस भूलन को सबसे हाई पावर का क्वालिटी का माना जाता है और अंडा आकार का होता है, आप देख लीजिएगा। और इसके जो फूल होती है, दम्बेल बूटी टेलीफोरा इंडिका होता है, वैसी इनका फूल होता है। और इसके जो पत्ते होते हैं अंडाकार होते हैं, आप देख सकते हैं, ये देखिए, और इसका फूल भी देख लीजिएगा। तो इस, इसी तरह से तो जंगलों में यह अत्यंत दुर्लभता से मिलते हैं। भाग्यवश अगर आप इसको देख लीजिए और देख करके बाद में कहूँगा लाने के लिए जाऊँगा करके उस जगह पर भी जाओगे तो आपको ये दिखाई नहीं देगा, क्योंकि मैंने कई बार इसको खोजा है, ढूंढा है। तो ऐसा होता है, उसमें चिन्ह लगा दोगे ना कि इस जगह पर चिन्ह लगाते लगाते आओगे, तब उस औषधियों को आप पा सकते हो, नित्य नहीं पा सकते। इसको लाने के लिए दूध, फल, फूल लेकर पूजा पाठ करके लाना चाहिए। अब इस जो महिलाएं होती मासिक धर्म वाली, आ, तो उसको इसकी छाया नहीं पड़ना चाहिए, महिलाओं से इसको दूर रखना चाहिए। यह अत्यंत दुर्लभ होती है यह जड़ी बूटी। और इसका जो प्रयोग होता है हमारे छत्तीसगढ़ के वनांचल क्षेत्र में बैगा लोग करते हैं, जो इसको हम हिंदी में तांत्रिक बोलते हैं, वो लोग इसको लड़की को सम्मोहन करने के लिए, घर को बंधन करने के लिए या किसी को बिगाड़ करने के लिए या नुकसान करने के लिए मारन, मोहन, उच्चाटन, द्वेषण आदि प्रयोगों में इसका बेजोड़ जोरदार प्रयोग होता है। इसलिए इसको मंझली भूलन कहा गया है। और ये ज़मीन पर एकदम फैलने वाली लता होती है। ये जिसको मुकदमा में या मीटिंग में जाना होता है तो इसको तंत्र द्वारा अभिमंत्रित करके जज के पास जाया जाया जाए तो जज की बुद्धि भी को भी पलट देता है। यह पूर्ण रूप से प्रमाणित है और ये चमत्कारी वनौषधि है। यह अत्यंत दुर्लभ होता है, नहीं मिलता है। जंगलों पर बहुत भटकने के बाद भी यह यदा कदा देखने को मिल जाती है। अगर ये कोई इंसान इसके नज़दीक से गुजरता है तो अपने आप आगे बढ़ की ओर बढ़ जाता है और उसको लांघने पर उसकी स्मृति पटल को खो देता है, दिन भर के लिए उसकी याददाश्त को उड़ा देता है। वो जिस जगह से आए रहोगे उसी जगह पर जाओगे, उसी जगह पर जाओगे, बाहर नहीं निकल पाओगे जंगल से। यही होता है, क्योंकि हमने भी एक बार हमें इसी को एक बार अपने पाँव तले आ गया था तो हम ग्रुप में जड़ी बूटी खोदने गए थे। ऋषि पंचमी के रोज की बात है, गणेश चतुर्थी के अगले दिन के बाद है। तो हम ऐसे भूल गए थे जंगलों में तो बहुत मुश्किल से हमने वहाँ से निकले और सभी साथी लोगों को थोड़ा ज्ञानी थे तो ईश्वरीय कृपा से निकल गए। तो इस तरह से इसका आप लाभ ले, जहाँ भी देखो इसका संरक्षण कीजिएगा, इसके बीज पौधे को लगाइए और लोगों तक के पहुँचाइए और जन कल्याण कीजिए। आप सभी को राम।